आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। फ्रेंड्स, नवरात्रि आने वाली है और तीन अक्टूबर से हमारे नवरात्रि शुरू होंगे। माता रानी के लिए हमें अखंड ज्योत बनानी है। अखंड ज्योत की जो हमें लंबी बाती बनानी है, उसी का आजकल आज मैं ये वीडियो लेके आई हूँ। तो चलिए वीडियो को देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैंने ये कॉटन लिया है। ये कॉटन आप कहीं भी से भी ले सकते हैं, आप केमिस्ट की शॉप से भी ले सकते हैं या कहीं चक्की से भी ले सकते हैं। तो ये यहाँ पर जहाँ पर रुई मिलती है वो तो वहाँ से आप ये रुई ले सकते हैं। देखिए, ये मैंने कॉटन लिया है, इसमें कुछ लेयरें बनी होती है। तो मैंने इसमें से एक पतली सी लेयर मैं इसमें से निकाल लूँगी। देखिए, इस तरीके से हमें एक पतली सी लेयर निकालनी है क्योंकि हमें पतली बाती बनानी है। तो हो सके तो एक पूरा लंबा टुकड़ा ले ताकि ये बीच में टूटे ना और हमारी बत्ती जो बनेगी वो लंबी बत्ती बनेगी। और ये हमें एक हाथ की बत्ती लेनी है, तो एक हाथ की लंबी बत्ती हमें चाहिए होगी जब हम अखंड ज्योत का दीपक जलाएंगे। तो उसके लिए हमें एक हाथ की बत्ती है, जो एक्स्ट्रा इसमें रुई है वो उसको हम हटा देंगे क्योंकि हमें एक जैसी रुई लेनी है और हमें बत्ती को इस तरीके से दोनों हाथों के बीच में लेते हुए हमें इसमें बल देने हैं। हमें इसको ऐसे बल देते हुए बांटना है, जैसे कि हम दोनों हाथों से हमें जैसे कोई भी हम बत्ती बनाते हैं तो इस तरीके से हमें इसको बल दे, देने हैं और बल देते हुए हमें इसको बिल्कुल स्मूथ एक जैसी पतली लेयर बनानी है। उसके बाद देखिए, मैंने घी लगा लिया हाथों में ताकि मैं इसको जो इसमें के अंदर सॉफ्टनेस है उसको भी मैं अच्छे से हार्ड कर सकूं। और मैंने देखिए इसको बिल्कुल ही हार्ड तरीके से इसको एकदम से घी लगते ही ये एक जैसी बनने के लिए बन रही है। फ्रेंड्स देखिए, अब जब हम घी लगा लेते हैं तो चिकनाहट की वजह से हमारी बत्ती और भी अच्छी स्मूथ बन जाएगी। तो ये देखिए एक जैसी बत्ती बन गई है, ये पूरी लंबी बत्ती बन गई है। ये रुई से बनाई है मैंने। और इसको आप अगर जब हम अखंड ज्योत का दीपक जलाएंगे तो ये दीपक आप जैसे कि मिट्टी के पात्र में भी जला सकते हो, स्टील के पात्र में भी जला सकते हो। तो जो भी शुद्ध बर्तन होगा आप उसमें ये ज्योत जला सकते हैं। तो इसको मैंने ऐसे फोल्ड कर दिया है। तो फोल्ड करने के बाद जैसे ये पूरी फोल्ड हो जाएगी, फोल्ड होने के बाद हम इसको किसी भी बर्तन में अच्छे से इसको नौ दिन तक ये चल सकती है। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही आसान है और ये ना ही खुलेगी और बहुत ही ना ही हमें इसको निकालने का ना ही खींचने का झमेला है और बहुत ही जल्दी से बहुत ही आसानी से बनने वाली ये रुई से मैंने बत्ती बनाई है। तो ये लंबी बत्ती है, तो इस तरीके से आप लंबी बत्ती बना सकते हैं और अपना अखंड ज्योत का दीपक जला सकते हैं। तो इसे ये देखिए बिल्कुल एक जैसी बन के रेडी हुई है, तो हमारी बत्ती ये तैयार है। फ्रेंड्स दूसरी जो हम बाती बनाएंगे वो हम बनाएंगे कलावा से। तो देखिए दो तरीके से बत्ती बनाई जाती है। अब हम कलावा ले लिया है। कलावा बस ये ध्यान रखें कि कलावा कॉटन का होना चाहिए, सूती होना चाहिए, इसमें मिक्स नहीं होता। कई बार देखते हैं कि जो कलावा होता है उसमें कुछ सिंथेटिक मिक्स रहता है तो वो बत्ती फिर जल्दी से बार बार वो हमारी जोत जो है बुझ जाती है। तो इसलिए ऐसे कलावा ना लें। तो कलावा जैसे कॉटन का लिया है, इसको मैंने दो हाथ जितना लंबा लिया है और इसको आप इसमें देख लीजिए कि जो आपकी जोत है वो उसका जहाँ पर हम बत्ती लगाएंगे तो उसकी मोटाई और उसकी उसके हिसाब से ही हमें बत्ती को लेना है। तो मैंने इसके डबल फोल्ड कर दिए हैं।
मैंने दो हाथ की लंबी बत्ती ली है, देखिए एक हाथ और दो हाथ से थोड़ा सा मैंने ज़्यादा ली है क्योंकि हम बत्ती को थोड़ा एक्स्ट्रा रखेंगे क्योंकि नौ दिन तक चलने वाली जोत है तो इसलिए मैंने दो, सवा दो के आसपास मैंने इसको लिया है और उसके बाद मैंने हम किसी दूसरे को देखिए मैंने देकर और हम इसको अच्छे से बल देंगे। और इसको इतने टाइट कर देंगे बल देते देते, दोनों हाथों से हम ऐसे बल देंगे। देखिए बिल्कुल इसको हल्का नहीं छोड़ना है और अगर आपने इसको हल्का छोड़ दिया तो वो हमारी बत्ती अच्छे से नहीं बन पाएगी। तो हमने जैसे अच्छे से बल दिया है, अब हमने इसको बीच में से लेकर इसको हम फिर से फोल्ड कर देंगे। अब ये देखिए मैंने बीच में से ले लिया, फिर से मैंने इसको फोल्ड कर दिया है। तो ये हमारी बात है, इसको फिर से हमने इसको ऐसे घुमा दिया है, इस पर बल दे दी है। बल देने के बाद देखिए फ्रेंड्स अब एकदम से ये रेडी हो चुकी है। अब ये बत्ती ना ही तो ये इकट्ठी होगी और ना ही ये खुलेगी। तो इस तरीके से अगर आप बत्ती बनाओगे तो ये हमारी दीपक के लिए हमने बत्ती बना ली है। तो ये लंबी बत्ती है और आप ये देखिए नौ दिन तक आराम से चलेगी ये बत्ती। अभी देखिए मैंने दो बत्तियाँ बनाई है, एक अपने लिए और एक मुझे किसी को देनी थी तो मैंने दो बत्ती बनाई है। तो अब मैं आपको दिए में डालकर दिखाऊँगी कि देखिए किस तरीके से हम इसको दिए में डालेंगे। तो जो हमारा दीपक है, जो हमने अखंड ज्योत का दीपक जलाना है, सबसे पहले हम उसको निकाल लेंगे। अब दे, ये देखिए मैंने जो इसका जोत है इसमें से इसको ऐसे एकदम से खींच दिया है। बड़े आराम से ये डलती है और मैंने इस हिसाब से बनाया है ताकि ये ना ही तो बहुत टाइट है, इसमें ना ही बहुत लूज़ है। तो ये बहुत आराम से इसके अंदर आ गई है। तो ये इस तरीके से आप बत्ती को जितना आपने निकालना है, डालना है तो आप इसको आराम से लगा सकते हो। जब हमें जोत हम जलाएँगे और जब हमें इसको खींचना होगा तो खींचने में भी हमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप ज़्यादा मोटी बत्ती बनाओगे तो आपको खींचने में बड़ी समस्या आएगी। तो बत्ती का साइज़ हमेशा आप ऐसे करें कि जो हमारा ये होल है इसके हिसाब से भी हमें इसकी मोटाई और इतना ही करना है ताकि हम बत्ती को आराम से खींच सकें। तो फ्रेंड्स ये दो तरह की मैंने बत्ती आपको बना के दिखाई है। अगर आपको ये हमारी बत्ती बनी हुई पसंद आई है, वीडियो ज़रा सी भी आपके लिए यूज़फुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फ्रेंड्स तो ये हमारी माता रानी की जोत हमने बना दी है और माता रानी आप पर और आपके परिवार पर सदैव कृपा बनाए रखे, ऐसी हमारी कामना है। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे, जय माता की, जय माता की।